King plans auction. King नीलामी का प्लान करता है। जब भीड़ के सारे के सारे लोग चले गए तो किंग ने मैरी जेन से पूछा अगर उसके पास कोई एक्स्ट्रा रूम है। उसके पास वह रूम अंकल विलियम के लिए था और उसने अपना खुद का रूम अंकल हार्वे को दे दिया और मेरे लिए एक बेड का व्यवस्था किया जहाँ पे मैं रहने वाला था। अब उस रात अच्छे खासा देर तक खाना चलता है और मैं किंग और ड्यूक का इंतज़ार कर रहा था। मुझे खुद पे बहुत ही ज़्यादा शर्म आ रही थी कि मैं इस ठग का एक पार्ट था। वो दोनों के दोनों ठगी उन बेचारी लड़कियों के पैसे को लूटना चाह रहे थे। एक बार तो मेरे मन में ख्याल आया कि क्यों ना मैं डॉक्टर को सारी की सारी बातें बता दूं, लेकिन इसका आइडिया मैं गिव अप कर देता हूं क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैंने ऐसा किया तो किंग और ड्यूक दोनों मुझे बहुत ही बुरी तरीके से मारेंगे। तो मैंने यह डिसाइड किया कि मैं उस पैसे को चोरी करके छुपा दूंगा और बाद में एक लेटर मैरी जेन को लिख दूंगा जिससे उसे यह पता चले कि मैंने पैसे को कहाँ छुपाया। मैं किंग के रूम जाता हूँ और उस समय काफ़ी अंधेरा था तो मैं पैसे को ढूंढने की कोशिश कर रहा था। मैं कैंडल भी नहीं जला पाता और उसी समय कदमों के आवाज़ आने लगे, मतलब ड्यूक और किंग वहाँ आ रहे थे। तो मैं पर्दे के पीछे छुप गया। उन दोनों को आने के बाद उन लोगों ने दरवाजे को बंद किया और फिर वह बेड के नीचे देखने की कोशिश करते हैं, जिससे मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया क्योंकि मैं वहाँ पे नहीं था। और आगे क्या होता है, यहाँ पे ड्यूक बहुत ज़्यादा चिंतित लग रहा था और वह बोलता है कि वह डॉक्टर तो मेरे दिमाग में चल रहा है, इससे अच्छा होगा कि सुबह होने से पहले हम इस सोने के बैग को लेकर के यहाँ से चले जाए। जिस पे किंग बोलता क्या भाग जाए बेवकूफ़ों की तरह, वो भी 800 या 900 हजार डॉलर की प्रॉपर्टी को छोड़ करके, नहीं मैं ऐसा तो नहीं करने वाला। यहाँ पे किंग सोच रहा था कि उस पीटर के पूरे के पूरे प्रॉपर्टी को ऑक्शन करके सारे के सारे पैसे को लेके चले जाए। वही ड्यूक बोल रहा था हमारे पास सिक्स थाउजेंड था, वह बहुत है, अब हमें उन बच्चियों को लूटना नहीं चाहिए। जहाँ पे किंग बोलता है कैसी बातें कर रहे हो, और वह किसी तरीके से ड्यूक को वहाँ रहने के लिए मना देता है। उन लोगों ने यह डिसाइड किया कि वह सिक्स थाउजेंड जो अमाउंट है उसे किसी सेफ प्लेस में रखेंगे। फिर उसके बाद किंग से मैं दो या तीन फीट दूरी पे था और मैं उनकी बातों को सुन रहा था। मैं बिल्कुल ही स्थिर था, मैं हिलने की कोशिश ही नहीं कर रहा हूँ। फिर आगे क्या होता है, मैं यह बात सोच रहा था कि अगर उन्होंने मुझे पकड़ लिया तो मैं क्या जवाब दूँगा, लेकिन हालाँकि ऐसा नहीं होता है। अब वह पैसे को मैट्रेस में रख के चले जाते हैं और वह आधी दूर ही गए थे कि मैं उस बैग को लेता हूँ और उसे बॉक्स रूम में छुपा देता हूँ। मुझे नींद नहीं आ रही थी और मैं इंतज़ार कर रहा था कि वह कब अच्छे से सो जाए और मैं सीढ़ियों से उतरता हुआ उस बैग को लेकर के चला जाऊँ।